दोस्तों ओम नमः शिवाय। दोस्तों रोजाना अपना rashifal देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन की बेल को दबा करके सेलेक्ट ऑल कर लें। Dhanu rashi वालों हो जाओ तैयार, क्योंकि अब आपको देवों के देव महादेव भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से 25, 26, 27 और 28 सितंबर के इन चार दिनों में मिलने वाली हैं पांच बड़ी खुशखबरी, वो भी एक साथ। जहां दोस्तों इन चार दिनों में पांच बड़ी खुशखबरी आपको एक साथ मिलने वाली हैं भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से। आपको बता दें कि ये पांच बड़ी खुशखबरियां इतनी बड़ी होंगी कि इन खुशखबरियों को सुनकर आपको ढोल और नगाड़े दोनों बजाने पड़ेंगे। या दोस्तों ढोल और नगाड़े दोनों बजेंगे इन चार दिनों में। इतना अच्छा समय है। ऐसी खुशखबरियां तो आपको आने वाले अगले सात जन्मों में भी नहीं मिलेंगी, जो कि आपको इन चार दिनों में मिलने वाली हैं भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से। इतना अच्छा समय है, घर परिवार खुशी से नाचेगा, घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा, क्योंकि इन चार दिनों में सौभाग्यवान योग, धन योग, शिव योग और अमृत सिद्धि योग जैसे चार शुभ योग बने हैं, जिसमें कि इन चार दिनों में आपको पांच बड़ी खुशखबरियां एक साथ मिलने वाली हैं, जिससे कि आपको इस समय में एक बड़ी खुशी का एहसास होने वाला है। या दोस्तों अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ, बड़ी बड़ी सफलताओं की प्राप्ति भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से इन चार दिनों में आपको होने वाली है, क्योंकि इन चार दिनों में ग्रह नक्षत्रों में बड़ा परिवर्तन और साथ ही साथ आपके ग्रहों में बदलती चाल आपके लिए एक अच्छे समय का निर्माण करेगी। आपको चारों दिशाओं से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। तो दोस्तों किस प्रकार यह समय रहेगा और किन किन क्षेत्रों में आपको लाभ होगा, कौन कौन सी बड़ी खुशखबरियां मिलेंगी और साथ ही साथ कौन कौन सी सावधानियां भी आपको इस इन चार दिनों के समय में बरतनी होंगी। तो दोस्तों संपूर्ण सटीक rashifal ग्रह नक्षत्रों के हिसाब से तैयार की गई वीडियो कि कैसा यह समय रहेगा, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको संपूर्ण सटीक जानकारी देंगे। तो दोस्तों पूरा वीडियो देखना, बहुत ही महत्वपूर्ण और लाभकारी वीडियो है। आज की वीडियो अगर आपने मिस कर दी, पूरी नहीं देखी, बीच बीच में से काट कर देखी, तो दोस्तों आपको पछताने के अलावा कुछ नहीं मिलेगा, ये मान लें पछताना पड़ेगा आपको। आज केवल नसीब वाला ही इस वीडियो को देख पाएगा, इतने लाभकारी वीडियो है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। वीडियो के आगे शुरू करें, सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भगवान भोलेनाथ के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक कर दें सबसे पहले, और सच्चे दिल से कमेंट्स बॉक्स में जय भोलेनाथ अवश्य लिख दें, जिससे भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं किस प्रकार रहेगा भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपकी राशि वालों के लिए 25, 26, 27 और 28 सितंबर यानी कि इन चार दिनों का यह महत्वपूर्ण समय। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको बता दें, महादेव की कृपा से इन चार दिनों में आपको बड़ा धन लाभ होना तो तय है। किसी ना किसी माध्यम से आपको धन की प्राप्ति होगी ही होगी। चाहे तो वह आपका कोई पिछला रुका हुआ धन आपको वापस मिल सकता है या नए नए आपको धन प्राप्ति के स्रोत प्राप्त हो सकते हैं। धन लाभ देने वाला समय इन चार दिनों का, सबसे पहले तो यह ध्यान रख लें। और आपको यह बता दें कि इन चार दिनों में आप भूल कर भी किसी को उधार पैसा ना दें, आप किसी को धन उधार नहीं देना है, अन्यथा वह पैसा यह मानकर चले कि फंसना तय है, नहीं मिलेगा आपको वह पैसा, फंस जाएगा वह पैसा, धन की हानि हो जाएगी आपको। इन चार दिनों में तो आप किसी को उधार ना दें। और साथ ही साथ आपको यह भी बताना चाहेंगे कि अपने विचार कार्य रूप में आप परिणत करें, जो आप विचार बनाएं उसे कार्य रूप में परिणत करें, जिससे आपके अंदर एक नई ऊर्जा तथा आत्मविश्वास की वृद्धि होगी। आर्थिक निवेश संबंधी मामलों पर अधिकतर समय व्यतीत होगा आपका इन चार दिनों में, और सफलता भी आपको अवश्य मिलेगी। महादेव की कृपा से बहुत ही अच्छा समय है। आपके काम करने का जोश व जज्बा आपको गजब की सफलता दिलाने वाला है, इसलिए मेहनत में आप कोई भी कमी ना करें। रोचक तथा ज्ञानवर्धक साहित्य को पढ़ने में कुछ समय व्यतीत करें। भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। आप शिव चालीसा का आप पाठ कर सकते हैं, लाभ मिलेगा आपको। प्रॉपर्टी से संबंधित आपके सभी काम बनने की संभावना है। रुपए पैसों के मामलों के लिहाज से इन चार दिनों का समय आपके लिए सब सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा। आर्थिक गतिविधियों में अपना अधिक ध्यान केंद्रित रखें। घर में इन समय साज सज्जा मतलब कि घर के सुधार हेतु कार्य पूर्ण होंगे। अगर घर को आप सुधारते समय वास्तु के नियमों का पालन करेंगे तो आपके लिए उचित रहेगा। कोई भी घर का काम कराएं, छोटा मोटा बड़ा कोई भी काम है, तो आप वास्तु के नियमों का पालन करेंगे तो लाभ आपको मिलेगा। और आपको यह साथ ही साथ यह भी बताना चाहेंगे कि कभी-कभी आपका गुस्सा वह बहुत अधिक अनुशासित दूसरों के लिए समस्या उत्पन्न कर सकता है। गुस्सा नहीं होना है आपको, अपना स्वभाव मधुर रखें, प्रसन्नतापूर्ण रखें, फिर देखें कि आपके लिए कैसे सब मंगल ही मंगल होता है।
कुछ समय आध्यात्मिक तथा ईश्वर आराधना में व्यतीत करें आप, मन को शांति मिलेगी, अच्छे ख्याल आपके जीवन में आएंगे। और किसी के साथ बहुत अधिक आपको वाद विवाद में भी नहीं पड़ना है। आर्थिक मामलों में पूरी तरह से सावधानी आपको रखनी है। साथ ही साथ वाहन का कोई प्रयोग करते हैं आप, वाहन चलाते समय सावधानी आपको बरतनी है। बिजली के उपकरणों से भी आपको सावधान रहना है। बहुत ध्यान से आप समस्त कार्य करें, कोई दुर्घटना भी हो सकती है, इसलिए आपको अपने कोई भी कार्य करने हैं सोच समझ कर, कर करने हैं, ध्यान पूर्वक करने हैं। कहते हैं कि ध्यान हटा दुर्घटना घटी, तो दोस्तों सावधान भी आपको रहना है। और साथ ही साथ आप ऐसे व्यक्तियों से तो खास तौर पर दूरी बना लें जिनकी संगति अच्छी नहीं है। मतलब कोई मदिरा पान या कोई गलत संगति का में आप पढ़ चुके तो उसका साथ निरंतर छोड़ दें आप। आपको तभी लाभ मिलना संभव है, आपकी जभी तरक्की होनी संभव है जब तक आप किसी गलत संगति का साथ नहीं छोड़ेंगे। तो दोस्तों जिम्मेदारियां निभाएं, पारिवारिक जिम्मेदारियां भी बढ़ सकती हैं, कोई भी गलत काम ना करें। और आपको साथ ही साथ यह भी बताना चाहेंगे कि घर परिवार में खुशनुमा वातावरण रहेगा महादेव की कृपा से। अविवाहितों के लिए विवाह से संबंधित रिश्ते की बातें घर में भी हो सकती है, कोई अच्छा रिश्ता आपके लिए आ सकता है। साथ ही साथ पति पत्नी के बीच कोई गलत बातें, मतलब कि कोई संबंधों में खटास चल रही है तो उसमें भी जो पति पत्नी के बीच संबंध है मजबूत होंगे, प्रेम बढ़ेगा। प्रेम संबंधों को भी पारिवारिक स्वीकृति मिलने से प्रसन्नता रहेगी। जीवन साथी का, पारिवारिक लोगों का सहयोग आपके मनोबल को बढ़ाकर रखेगा। घर में शांतिपूर्ण तथा सुकून भरा वातावरण रहेगा महादेव की कृपा से। और साथ ही साथ आपको यह भी बताना चाहेंगे कि कंप्यूटर तथा मीडिया से जुड़े व्यवसाय में आपको नए अवसर प्राप्त होंगे। आपको नई नौकरी की प्राप्ति हो सकती है, मनचाही नौकरी आपको प्राप्त हो सकती है। साथ ही साथ एक बात का ध्यान रखें कि कार्य क्षेत्र में या फिर नौकरी में कहीं भी दूसरों पर निर्भर रहने की अपेक्षा स्वयं अपने समस्त कार्य निपटाने की कोशिश करें। आपको अपनी योग्यता के अनुरूप उचित परिणाम अवश्य ही हासिल होंगे। अजनबी लोगों पर बिल्कुल भी भरोसा ना करें, नुकसानदायक आपके लिए हो सकता है। हमने आपको पहले बताया है, अजनबी लोगों से बिल्कुल दूरी बनाकर रख लें, विश्वास ना करें, कोई मन की बात आप उनके समक्ष जाहिर ना करें कि आप क्या करना चाहते हैं या क्या करने वाले हैं, क्या करोगे आप, क्या कर चुके हो। कोई भी अपनी सीक्रेट्स बातें किसी के समक्ष जाहिर ना करें, गलत फायदा उठा सकते हैं लोग इसका।
और साथ ही साथ दोस्तों आपको यह भी बता दें कि नौकरी प्राप्ति के लिए किए गए प्रयासों का सकारात्मक रिजल्ट आपको इन चार दिनों में प्राप्त होगा। आपके पक्ष में जाने वाला है रिजल्ट, नौकरी प्राप्ति के लिए जो भी प्रयास किए हैं आपने। महादेव की कृपा से रोजगार प्राप्ति के अवसर आपको प्राप्त होने वाले हैं। धन प्राप्ति के तो योग बनेंगे ही बनेंगे, जो कार्य नहीं बन रहे थे वो भी कार्य बनेंगे। लाभ मिलना तय है इन चार दिनों में आपको। और दोस्तों साथ ही साथ आपको यह भी बता दें कि आप अपने स्वास्थ्य का बहुत विशेष ध्यान रखें, क्योंकि बदलता मौसम आपके स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है। इसके लिए आप क्या करें, प्राणायाम का सहारा लें, योगासनों का सहारा लें, सुपाच्य भोजन ग्रहण करें। ज्यादा गरिष्ठ भोजन करने से आपको परहेज करना है। आयुर्वेदिक चीजों का अधिक से अधिक सेवन करें। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें आप। सबसे पहले तो यह होना चाहिए आपका स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। फिर आप महादेव की पूजा में लीन रहें, मंत्रों का जाप करें। भगवान शिव के लिए थोड़ा समय जरूर दें आप। मंत्रों का जाप करें, उनके दर्शन करें, तो सब मंगल ही मंगल होगा आपके जीवन में। दोस्तों महादेव की कृपा पर बनी रहे। वीडियो को लाइक करना, ज्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।